मैं डॉक्टर जंचल और हमारे साथ हैं हमारी प्यारी सी अनु और अनु जो हैं वो हमारे पास ट्यूब ब्लॉकेज के समस्या के लिए आई थी और इन्होंने दो बार है चेस्टी कराया क्योंकि पहले इनको कॉर्णल ब्लॉकेज निकला शादी को सिर्फ धाई साल हुएं ब कासेंट्रेक्स के लिए लगाए थे यह सोचकर कि शायद किसी इन्फेक्शन की वज़े से ऐसी ट्यूब्स जो हैं वो खराब हो गई होगी बट एक एबॉर्शन जो इनको 2023 में हुआ था उसके बाद यह ट्यूब ब्लॉकेज हो गई और कॉर्णल आपे से जब टेस्ट करा कि ही है और इसके बाद आज का ही है जिसमें ट्यूब्स बहुत अच्छे से ओपन हुई है आये जानते हैं अनू की जर्नी के बाद अनू हमारे पास आने से पहले जब आपका एबॉर्शन हुआ और आपकी ट्यूब्लॉकेज निकली फिर डॉक्टर ने आपको इंजेक्श पास है थांक यू मैं आपका वेल्कम बहुत कम उमर में ट्यूब्लॉकेज जैसे समस्या कॉमनली मिल जाती है इतनी कम एच में एक अबॉर्शन होने की वज़ह से जो कि शादी के तुरंद बाद इने कंसीव हो गया था पर उस अबॉर्शन की वज़ह से यह ट्यूब्स ब जिसके 40 साल की उमर में जो है वो ट्यूब्स बॉपन हुई है और वो पहले दो आईविफ भी करा चुके थे तो ऐसी कोई समस्या होती है तो ट्यूबल ब्लॉकेज को बहुत बड़ी समस्या ना समझते हुआ अप ने च्छल तरीके से अपने ट्यूब्स बाद जो बंध हो गई है या नॉर्मली ट्यूबलॉकेज और आपको लगता है कि कोई और रास्ता नहीं है आईविफ ही कराना है तो आईविफ की 30 से 40 परसेंट से बहतर है कि आप एक बर आयरवेद अपना है और यकीन मानिये हम पूरी कोशिश करेंगे कि हम आपको निराशना करें करेंग यूर्मᵃू यूर्म धिए